बोवी और ब्लैंग रिडाक्शन यहां पर क्या होता है इस्टर ब्रीडूस होके एलकोल में कंवर्ड हो जाता है इसको देखो यह एक एस्टर है यह इस एस्टर को अगर आप सोडिया मिफनोल के प्रेसंस में रियक्शन करवा दोगे तो वान डिग्री एलकोल होगा और उसक इसको छोड़के यह जो पॉर्षण है यह आट डैस वह इच में चेंज हो जाएगा अगर इस मॉलिकुल को आप देख रहे हो तो यह एक एस्टर है इसको अगर आप रिडूस करोगे तो यह पॉर्षण वान डिग्री अलकोल में चेंज हो जाएगा यह पॉर्षण और यह कराद में चेंज हो जाएगा यह भी है कासा अब बसटो वान डिग्री